दोस्तों, कहा जाता है, अंत भला तो सब भला, लेकिन अंत इतना अच्छा होगा, ये कोई सपने में भी नहीं सोच सकता। दोस्तों, Virat Kohli और रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। एक तरफ फैंस खुश हैं कि तेरह साल बाद हम वर्ल्ड कप की जीत का जश्न मना रहे हैं तो दूसरी तरफ विराट और रोहित अब कभी टी ट्वेंटी नहीं खेलेंगे। इंटरनेशनल क्रिकेट में ये बात परेशान भी करती है। रुको, कई बार दिल कर रहा है कि इन दोनों को पकड़कर रोक लो यार की मत, रिटायर भी खेल सकते हैं तुम लोग, तुम दोनों में बहुत दमखम बाकी लगता है नहीं। दोनों ने सोचा है कि जीत के साथ नई पीढ़ी को मौका दें, ये अपने आप में कमाल है। रोहित शर्मा खिलाड़ी जो लीडिंग रन स्कोरर हैं, इंडिया के लिए पहली बार टी ट्वेंटी क्रिकेट के वर्ल्ड कप, क्या चाहिए इंसान को रेयर वर्ल्ड कप का टूर्नामेंट हो, कप्तान लीडिंग रन स्कोरर हो और ट्रॉफी जीत जाए, कमाल है, कमाल है। और इसके साथ रिटायरमेंट कहना और Virat Kohli player of the match final, first time ever in ICC के लिए। Virat Kohli इससे पहले कभी भी आईसीसी टूर्नामेंट के फाइनल में मैन ऑफ द मैच नहीं बने थे और जिस मैच में बने उस मैच में मैन ऑफ द मैच बने। रोहित कप्तान के तौर पर रिटायरमेंट और विराट प्लेयर के तौर पर मैन ऑफ द मैच का खिताब आकर रिटायर। एफिलिएट सिनेमा वाली नहीं है, लेकिन एक दौर काइंड हो गया। Two servants of Indian cricket league T twenty cricket after complete the unfinished business. तकलीफ हो रही है, तकलीफ हो रही है, क्योंकि ये वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने मिलियन को इंस्पायर किया। ये खिलाड़ी हैं जिन्होंने हमें अनगिनत मौके दिए, अनगिनत मौके। इंडियन क्रिकेट के लिए जब जब मुसीबतें आई हैं तब तब खड़े हुए हैं और इंडियन क्रिकेट फैंस दोनों कभी भूल नहीं पाएंगे, कभी नहीं भूल पाएंगे। पहले Virat Kohli ने रिटायरमेंट का ऐलान किया, उसके बाद रोहित शर्मा ने रिटायरमेंट का ऐलान किया और ट्रॉफी की जीत के साथ एक बड़ा heart break Indian cricket fans के लिए आ गया। विराट और रोहित ने एक दूसरे को हग किया, दोनों की आंखों में आंसू थे, दोनों भावुक थे और दोनों ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। रोहित विराट को लेकर बार बार कहा कि विराट बहुत क्लियर थे टूर्नामेंट के पहले कि यह टूर्नामेंट उनका आखिरी होगा और जिस तरह से वह आए, जिस तरह से फिनिश किया, इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता था। रोहित ने खुद के लिए भी कहा कि मेरे लिए भी इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता, मैंने इस गेम को बहुत एंजॉय किया है। जब मैं आया था तब मैंने टी ट्वेंटी से शुरुआत की थी और अब जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल जीत चुका हूं तो मेरे लिए इससे बेहतर कुछ नहीं। रिटायरमेंट की तो कहते हैं कि नॉट मी, किसी को विराट पर डाउट नहीं था, हम जानते थे कि वो क्या कर सकता है और पंद्रह साल से हमने उसे खेलते हुए देखा है, उसने करके दिखाया। हालांकि रोहित और विराट इंडिया के लिए ओडीआई और टेस्ट क्रिकेट में खेलते नजर आएंगे, लेकिन दोनों ने यह बता दिया कि यह उनका आखिरी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था, यह उनका आखिरी टी ट्वेंटी मैच था। दोनों ने कह दिया कि अब नई पीढ़ी को अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। भावुक लम्हा है, भावुक आंखें गमगीन करने वाला रोहित कप्तान के तौर पर जीत कर विदाई, Kohli player of the match जीत कर विदाई। इन दोनों ने इन्हें ग्रेड क्या नहीं दिया है, क्या नहीं दिया है। Virat Kohli के नाम सबसे चौके, रोहित के नाम से छके विराट सबसे। वर्ल्ड कप में रन रोहित सबसे ज्यादा सेंचुरीज, इतने ज्यादा रिकॉर्ड इनके नाम है कि आप मैच नहीं कर सकते। अगर रोहित शर्मा के रिकॉर्ड से एक सौ उनसठ मैच चार हजार दो सौ।
इक्कीस रन 140 का स्ट्राइक रेट 32 अर्धशतक, पाँच शतक 121 high score. Rohit Sharma T twenty world cup एक प्लेयर के तौर पर शुरुआत की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप एक कप्तान के तौर पर एंड किया। जीत कर आगाज भी, जीत से, अंत भी जीत से। ओनली इंडियन प्लेयर जिसने नौ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेले हैं, एक कप्तान के तौर पर 50 टी ट्वेंटी मैचेस जीत गया। सबसे ज़्यादा अर्धशतक पाँच, रोहित शर्मा के। रोहित शर्मा अपने आप में एक रिकॉर्ड बुक है। कोई नाम नहीं, इमोशन है और सेम कहानी Virat Kohli है। 125 मैच 4188 रन 48 का एवरेज 30 50 एक शतक 122 हाईएस्ट तीन सौ इक्यासी अर्धशतक 16 एवं मैक्स सात player of the tournament award T twenty world cup. अब एक कमाल यार अद्भुत है, अविश्वसनीय है। इन दोनों का करियर बहुत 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 बड़ा है और वर्ल्ड क्रिकेट में इनसे बड़े खिलाड़ी बहुत कम। Thank you Rohit Sharma, thank you Virat Kohli, thank you for you service, क्योंकि आप दोनों का जाना हम कभी भुला नहीं पाएँगे। आप दोनों ने इंडियन क्रिकेट को जो दिया है उसे हम भूल नहीं पाएँगे। कौन सोच सकता है कि विराट और रोहित एक साथ चले जाएँगे? हर कहानी की दुखद एंडिंग नहीं होती, कुछ की हैप्पी एंडिंग होती है डिजर्व। ढेर सारे लोगों ने दुआएँ की थी कि इनको एक ट्रॉफी बनती है। 2023 वर्ल्ड कप में इनकी आँखों में आँसू परेशान करते थे और 2024 में इनके हाथों में ट्रॉफी का हक करना सारी दुनिया को फक्र महसूस करा रहा है। Thank you Virat Kohli, thank you Rohit Sharma, thank you captain Rohit Sharma, thank you goat Virat Kohli.